मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel path finder classes Chhapra में। जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पे मिलते रहें। यह आपका इस चैप्टर का पार्ट थर्ड वीडियो है। पार्ट थर्ड वीडियो में हम लोग आ चुके हैं उपप्रमेय क्या कोरोलरी पे। ये देखिए है क्या उपप्रमेय क्या। अभी इसके पहले जो आप प्रमेय पढ़े थे एंगल साइड एंगल, है ना, कोण भुजा कोण जो प्रमेय पढ़े थे उसी पे आधारित ये एक प्रमेय है जिसके उपप्रमेय है, इसी से रिलेटेड, इसी पे रिलेटेड ये उपप्रमेय है, इसके बारे में जानना है। ठीक है, कह रहा है कि यदि एक त्रिभुज के दो कोण और एक भुजा, ठीक है, यदि एक त्रिभुज के दो कोण और एक भुजा क्रमशः दूसरे त्रिभुज के संगत कोणों और भुजाओं के बराबर है तो वे त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। इसके बारे में हम लोग चर्चा करना है। अब देखिए, हम लोग सबसे पहले दो त्रिभुज लेते हैं। ठीक है, हम लोग दो त्रिभुज लेते हैं, दोनों के नाम देते हैं, उसके बाद देखते हैं। चलिए, एक ये त्रिभुज हो गया, दूसरा त्रिभुज ये हो गया, और दोनों के यहाँ हम नाम दे देते हैं। ये आपका त्रिभुज है ए बी सी और दूसरा त्रिभुज है पी क्यू आर। ठीक है, दो त्रिभुज है। अब क्या दिया है इस उपप्रमेय में, तो लिखा हुआ है यहाँ पे कि यदि एक त्रिभुज के दो कोण और एक भुजा, ठीक है, और यहाँ कह रहा है कि जो कोण के अंतर्गत ना हो। कहने का अर्थ क्या है, जैसे मान लीजिए A B C A B C तथा P Q R P Q R दो त्रिभुज हैं। ये क्या है, दो त्रिभुज है आपके पास। अब इन त्रिभुजों में क्या कह रहा है कि एक त्रिभुज के दो कोण और एक भुजा। तो मान लीजिए हमारे पास दो कोण कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि एंगल ए और एंगल बी दिया है। यहाँ पे एंगल ए जो है है ना, और दूसरा एंगल कौन सा है, एंगल बी है। तो एंगल ए किसके बराबर है, तो दूसरे त्रिभुज के संगत कोण यानी कि एंगल पी के बराबर। ठीक है, दूसरा आपका क्या दिया है कि एंगल बी, तो एंगल बी किसके बराबर होगा, तो एंगल बी बराबर होगा एंगल क्यू के, दूसरे त्रिभुज का संगत कोण यही ना होगा। चलिए, और यहाँ ये कह रहा है कि एक भुजा किस भुजा के बराबर है, जो कोणों के अंतर्गत नहीं है, यानी कि यहाँ जो कोण बन रहे हैं, यानी ये ए और बी दो कोण बन रहे हैं, इसके अंतर्गत वाली भुजा नहीं होनी चाहिए। यानी कि हम ए बी और पी क्यू की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे कोई भी अदर भुजा जो ये कोणों के अंतर्गत ना बने, या तो बी सी क्यू आर के बराबर लिख दीजिए या ए सी पी आर के बराबर लिख दीजिए। ठीक है, तो मान लेते हैं हमारे पास दिया है बी सी बराबर क्यू आर, तो वही कह रहा है कि एक त्रिभुज के दो कोण, चलिए ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर है, ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर है। ठीक है, और उसकी एक भुजा जो कोणों के अंतर्गत नहीं है, यानी कोणों के अंतर्गत ये भुजा ए बी और पी क्यू को नहीं लेना है, दूसरे त्रिभुज के संगत कोण यानी कि ये P और Q लिए हैं, है ना, A के संगत P है और B के संगत Q है, और भुजा जो है B C के संगत कौन सी भुजा है, क्यू आर है, समझ रहे हैं ना, B C के संगत क्यू आर लिया है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध क्या करना है कि त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। तो सिद्ध करना है त्रिभुज ए बी सी जो होगा ना सर्वांगसम होगा त्रिभुज पी क्यू आर के। तो देखिए इसको सर्वांगसम दिखाने के लिए इस कसौटी को कहेंगे एंगल एंगल साइड। इसके पहले वाला था एंगल साइड एंगल और यहाँ है एंगल एंगल साइड, दोनों में फर्क है, यहाँ देख लीजिए बहुत फर्क है। ये इस प्रमेय में था है ना एंगल साइड एंगल, ठीक है, और इसमें क्या है एंगल एंगल साइड, दोनों में फर्क है। इसमें दिया था कि ये दोनों कोण दिया है तो इसके साथ वाली भुजा ही इस भुजा को लिए थे, इसमें था है ना, लेकिन यहाँ है दो कोण और उसके अंतर्गत जो भुजा है उसको नहीं, दूसरे किसी भुजा को लेना है, ठीक है, तो दोनों में ये फर्क है। तो चलिए इसका प्रमाण देखते हैं। आप यहाँ लिखेंगे प्रमाण, ठीक है। अब देखिए पहला चीज आप जानते हैं कि त्रिभुज के त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग, कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है ना, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, यानी कि angle A plus angle B plus angle C भी एक सौ अस्सी होगा और ये पी क्यू आर भी एक सौ अस्सी होगा। तो दोनों को एक साथ बराबर नहीं लिख सकते हैं, angle P plus angle Q plus angle R, दोनों बराबर इसलिए हो रहा है क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री। देखिए ए बराबर पी दिया है तो ए को हटा के एंगल पी लिख दीजिए, बी बराबर क्यू दिया है तो इसको एंगल क्यू लिख दीजिए और बच गया आपका एंगल सी बराबर angle P plus angle Q plus angle R. देखिए यहाँ ये और ये काट देंगे ना तो यहाँ से एंगल सी बराबर हो जाएगा एंगल are, समझ रहे ना। यहाँ ये चीज ये क्यों हो रहा है क्योंकि आपके पास एंगल ए बराबर दिया था एंगल पी और एंगल बी बराबर दिया था एंगल क्यू, यहाँ दिखा देंगे, ठीक। अब देखिए इसके बाद क्या करते हैं, अब ये दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम दिखाना है तो आपको क्या करना होगा, तो अब देखिए त्रिभुज ए बी सी और तथा दूसरा त्रिभुज कौन है पी क्यू आर में, ठीक है। हम लोग यहाँ पे इसलिए ऐसा कर रहे हैं क्योंकि जब ये भुजा दी गई है, ठीक है, और ये कोण बराबर दिया गया है, ठीक, ये कोण और ये भुजा बराबर दिया है, तो ये अगर ये सी बराबर आर दिखा दे तो ये एंगल साइड एंगल से ये प्रमाणित हो जाएगा, क्योंकि आपके पास एंगल एंगल साइड वाला भी उपप्रमेय जो है इसके बारे में तो नहीं जानते हैं आप अभी, तो हम लोग दूसरे के मदद से इसको साबित करने के लिए ऐसा सी बराबर आर दिखाया। तो सी बराबर आर तो अभी हम लोग ये साबित किए हैं, ठीक। दूसरा कि बी सी बराबर क्यू आर तो आपके पास दिया हुआ है, और तीसरा जो है आपका एंगल बी बराबर एंगल बी बराबर एंगल क्यू ये भी दिया हुआ है, ये दोनों चीज दिया है। तो यहाँ से आप कह सकते हैं ना कि ये दोनों त्रिभुज यानी ए बी सी आपका सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू आर के, त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू आर के। ये कैसे हो रहा है, तो ये हो रहा है एंगल साइड एंगल से, ये आपका प्रमाणित हो गया। ठीक है, तो यहाँ जो है आपको यह पता चला, इस प्रमेय से यह पता चला कि यदि किसी त्रिभुज की दो कोण और एक भुजा जो वो कोण द्वारा नहीं हो, है ना, जो कोण के अंतर्गत नहीं हो, उसको लेंगे तो वो क्या होंगे, आपस में त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। ठीक है, तो ये प्रमेय आप, आपका एक उपप्रमेय हो गया। चलते हैं आगे। अब हम अभी तक हमने तीन चीजें देखी। पहला था आपका, यहाँ पे लिख देते हैं, है ना, पहला हम लोग समझ चुके हैं साइड एंगल साइड सर्वांगसमता, दूसरा आप समझे हैं एंगल साइड एंगल सर्वांगसमता, और तीसरा अभी समझे एंगल एंगल साइड सर्वांगसमता। तो इन तीनों की हेल्प से कुछ और भी रिलेटेड इनसे प्रमेय है उसको समझ लेते हैं। ठीक है, इन इनका यूज करके और भी कुछ प्रमेय को सिद्ध किया जाता है, उनमें से एक प्रमेय ये अभी आपको दिख रहा है। समद्विबाहु त्रिभुज की समान भुजाओं के सम्मुख कोण समान होते हैं, यानी कि सबसे पहले आपको एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाना होगा। ये आपको ज्ञात है कि समद्विबाहु त्रिभुज का, है ना, दो कोण आपस में बराबर होता है और दो भुजा भी बराबर होती है, लेकिन यहाँ आपको दिखाना है कि समद्विबाहु त्रिभुज की समान भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। मान लीजिए यहाँ पे आपके पास ये दिया है, क्या दिया हुआ है, दिया है कि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, और इसमें कह रहा है कि दो गो भुजा है ना, यहाँ क्या कह रहा है प्रमेय में पढ़िए, समद्विबाहु त्रिभुज की समान भुजाओं, यानी कि दो गो भुजा यहाँ समान लेनी होगी, आप ले लेंगे ए बी बराबर ए सी, है ना, ये आपके जरूरत के अनुसार है, आप ए बी बराबर बी सी भी ले सकते हैं। हम लोग मान लिए कि इसमें दिया हुआ है कि ए बी ए सी के बराबर है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है आपको कि इसके सम्मुख कोण यानी अपोजिट एंगल बराबर होंगे, यानी कि हमें साबित करना है कि एंगल बी जो होगा ना एंगल सी के बराबर होगा, ये आपको साबित करना है। ठीक है, तो चलिए इसका सबसे पहले इसमें एक रचना करते हैं। ठीक है, रचना करते हैं कि एंगल ए का एंगल ए का समद्विभाजक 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 एडी खींचे, एडी खींचे, है ना, एडी खींचे, और क्या किए हैं कि जहां डी बी सी पर स्थित है, बी सी पर स्थित है। डी क्या है, बी सी पर स्थित है, यानी कि यहाँ से हम लोग एक इसका समद्विभाजक खींच देते हैं, यानी कि इसके कोण को, यहाँ वाले कोण को, शीर्ष वाले कोण को यह दो बराबर भागों में बांट रहा है। ठीक है, तो एक ए डी समद्विभाजक खींच दिए, यानी कि यहाँ वाला कोण इस कोण के बराबर है और यहाँ जो है डी जो है बी सी पर स्थित है, देख रहे हैं ना, डी बी सी पर स्थित है। अब देखिए इसका प्रमाण देखते हैं। तो प्रमाणित करने के लिए आपको इन्हीं प्रमेय का हेल्प लेना होगा। ठीक है, यही सर्वांगसमता के हेल्प से ये करेंगे। ठीक है, तो चलिए इसको साबित करते हैं। तो लिखेंगे यहाँ पे देखिए दो त्रिभुज बन रहे हैं ना, तो इस दोनों को सर्वांगसम करके ये करेंगे। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज ए सी डी में, देखिए नाम भी उसी तरीके से होना चाहिए, ए बी डी लिए तो उसी के तरीके से ए सी डी यहाँ आया, समझ रहे हैं ना। चलिए अब देखिए इसमें कैसे सर्वांगसम करेंगे। तो पहला चीज आपके पास ए बी बराबर ए सी दिया हुआ है, ए बी जो है इस त्रिभुज की भुजा हो गई और ए सी जो है इस त्रिभुज की भुजा हो गई, तो ये बराबर है ना, ये चीज क्वेश्चन में आपके पास प्रमेय में दिया गया है। ठीक, दूसरा चीज क्या होगा कि एंगल बी ए डी बराबर एंगल सी ए डी हो जाना है, एंगल बी ए डी बराबर एंगल सी ए डी हो जाएगा ना। क्यों होगा, क्योंकि ए डी ए डी जो है एंगल ए का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है, समझ रहे हैं ना। तो समद्विभाजक क्या करता है, उनके उस कोण को दो बराबर भागों में बांट देता है। तीसरा चीज कि ए डी जो है ना, ए डी ये ए बी डी में भी है, देख लीजिए इस त्रिभुज में भी ए डी आ रहा है और इस त्रिभुज ए सी डी में भी ए डी आ रहा है, यानी ए डी बराबर ए डी। यहाँ लिखेंगे उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ का मतलब होता है कॉमन, वो दोनों में है इसलिए ऐसा लिखेंगे। तो ये आपका उभयनिष्ठ है, दोनों त्रिभुज के लिए है, तो ये आपस में तो बराबर होगा ही। तो यहाँ से तीन चीजें देखिए, देखिए क्या हुआ, साइड लेके इसके संगत भुजा है, फिर कोण कोण लिए, संगत कोण लिए, और ये संगत भुजा भी ले लिए, ए डी इसमें का भी भुजा है और इसमें का भी। तो यहाँ से ये त्रिभुज जो हुआ ए बी डी सर्वांगसम हो जाएगा, सॉरी ये आपका सर्वांगसम हो जाएगा, ये आपका सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए सी डी के। कैसे सर्वांगसम होगा, तो यहाँ से आपको देखना होगा। तो ये भुजा है, कोण है और फिर भुजा है, यानी साइड एंगल साइड से है ना। दो भुजा लिए हैं, जो दो भुजा लिए हैं उसी के अंतर्गत जो कोण बन रहा है वही लिए हैं, तो ये साइड एंगल साइड सर्वांगसमता हुई ना, साइड एंगल साइड से। अब ये सर्वांगसम हो गया तो एंगल बी बराबर एंगल सी हो जाएगा, कैसे, तो सी पी सी टी से, है ना, corresponding part of congruent triangle, समझ गए।
तो ये आपका प्रमाणित हो गया ये प्रमेय, यानी कि आपको ये पता चल गया कि समद्विबाहु त्रिभुज की जो दो भुज, समान भुजाओं के सम्मुख कोण जो होंगे आपस में बराबर होंगे। चलिए अगला प्रमेय देखते हैं। अभी जो प्रमेय देखे थे ना उसी का ये प्रतिलोम है, ठीक है। क्या है ये कि यदि त्रिभुज के दो कोण बराबर हों, दो कोण बराबर हों तो उनकी सम्मुख भुजाएं भी बराबर होंगी, ठीक है। यदि त्रिभुज के दो कोण बराबर हों तो उनकी सम्मुख भुजाएं भी क्या होंगी, बराबर होंगी। तो चलिए ये हमारे पास एक त्रिभुज हो गया, ठीक है। इसका नाम देते हैं ए, बी और सी, ठीक है। आपके पास क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया है ए बी सी एक त्रिभुज है, एक त्रिभुज है। अब क्या कह रहा है प्रमेय में, यहाँ प्रमेय में कह रहा है कि यदि त्रिभुज के दो कोण बराबर हो, हम मान लेते हैं कि यहाँ दिया है एंगल बी बराबर एंगल सी, ये चीज आपके पास यहाँ दिया हुआ है, ठीक। तो उनकी सम्मुख भुजाएं भी बराबर होंगी, यानी ए बी ए सी के बराबर हो गया, ये सिद्ध करना है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है ए बी बराबर ए सी, समझ रहे हैं ना। चलिए तो हम लोग इसमें भी उसी तरह से एक रचना करेंगे। रचना क्या करेंगे, तो एंगल ए का समद्विभाजक एक खींचेंगे, समद्विभाजक क्या नाम दे दे, तो समद्विभाजक ए डी खींचे, ए डी खींचे, हम लोग एक ए डी खींच रहे हैं, है ना। डी बी सी पर स्थित है, बी सी पर स्थित है, ये भी लिख दिए। जहां डी क्या है, बी सी पर स्थित है, जहां डी बी सी पर स्थित है। तो चलिए एक समद्विभाजक खींच देते हैं, यानी कि यहाँ से इस तरह से कुछ, ठीक। चलिए इसका नाम क्या होगा, यहाँ बिंदु का डी होगा, ठीक है। और ये समद्विभाजक है तो इनके कोणों को दो बराबर भागों में बांट रही है। चलिए अब इसका प्रमाण लिखते हैं, ठीक है। तो इसको साबित करते हैं। तो लेंगे इन दोनों त्रिभुजों में ना, जैसे इसके पहले वाले प्रमेय में लिए थे, तो लिखेंगे यहाँ त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज ए सी डी में, नाम का भी आपको ध्यान रखना है, ये आपको बार बार बता रहे हैं, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, ए बी डी और ए सी डी में। पहला चीज होगा कि एंगल बी जो है ना एंगल सी के बराबर आपके पास ऊपर ही दिया हुआ है प्रमेय में, चलिए ये दिया हुआ है। दूसरा बात आता है कि ए डी बराबर, यहाँ जो है दूसरा हम लोग ले लेते हैं एंगल को ले लेते हैं, चलिए एंगल ही ले लेते हैं जो समद्विभाजक कर रहा है ना, तो एंगल बी ए डी, ठीक है, एंगल बी ए डी बराबर angle C A D, C A D क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ लिख सकते हैं कि यहाँ देखिए बी ए डी बराबर सी ए डी इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि ये जो ए डी है ना, ए डी एंगल ए का, ए डी एंगल ए का समद्विभाजक है, यानी कि उनको दो बराबर भागों में बांट रहा है, इसलिए ये बराबर हो जाएगा। ठीक, तीसरी बात क्या आती है, तो तीसरी वही उभयनिष्ठ वाली ए डी बराबर ए डी उभयनिष्ठ, दोनों त्रिभुज में है ना, तो ए डी बराबर ए डी आप लिखिएगा यहाँ से उभयनिष्ठ। तो यहाँ से ये जो त्रिभुज होगा उस त्रिभुज के सर्वांगसम हो जाएगा, त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए सी डी के। तो ये क्यों हो रहा है, तो देखिए एंगल है, फिर एंगल है और साइड है, ये ना लिया है, तो यहाँ लिखेंगे आप ये किससे हो रहा है, एंगल एंगल साइड से। यहाँ ध्यान देना होगा, अगर आप गलती से एंगल साइड एंगल लिख दे तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि देखिए एंगल साइड एंगल होने के लिए जब ये दो कोण लिए हैं तो ये वाली भुजा होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ देखिए दो कोण और फिर ये उसके साथ वाली भुजा नहीं हो रही है, दूसरी कोई अन्य भुजा हो रही है, तो यहाँ ये एंगल एंगल साइड है। ये इस बात का आपको ख्याल रखना होगा, समझ गया। तो यहाँ से ये जब सर्वांगसम हो गया तो आप ए बी बराबर ए सी लिख सकते हैं ना सी पी सी टी से, तो यहाँ लिख दीजिएगा ए बी बराबर ए सी सी पी सी टी से, ये आपका यहाँ प्रमाणित हो गया, समझ गए। चलिए अब आप चलते हैं नेक्स्ट प्रमेय पे। अब चलिए अगला आपका प्रमेय है भुजा भुजा भुजा, यानी कि साइड साइड सर्वांगसमता प्रमेय। इसको हम लोग साबित करते हैं। कह रहा है कि यदि एक त्रिभुज के तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज के क्रमशः तीनों भुजाओं के बराबर हों तो वो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होंगे। तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे कि क्या दिया हुआ है, तो सबसे पहले यहाँ दिया हुआ है तो दो त्रिभुज पहले बना लीजिए और उनके नाम लिख देते हैं। चलिए एक ये त्रिभुज हो गया, ठीक है, एक ये त्रिभुज हो गया और दूसरा त्रिभुज हम लोग यहाँ कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। ठीक, अब दोनों का नाम लिख देते हैं। ये जो है आपका ए बी और इसको सी दे देते हैं, यहाँ देते हैं पी क्यू है ना, और दूसरा यहाँ बिंदु are they देते हैं। तो ये दो त्रिभुज हैं, ठीक है। तो ए बी सी तथा पी क्यू आर दो त्रिभुज है, दो त्रिभुज है, ठीक है। अब इसके बाद क्या कह रहा था कि तीनों भुजाएं बराबर हो, यानी कि ए बी बराबर आपके पास दिया है पी क्यू, संगत भुजा लेते हैं, बी सी बराबर क्यू आर, ठीक है, और ए सी बराबर पी आर, ये चीज दिया हुआ है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि ये दोनों त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम होंगे। तो त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम होगा त्रिभुज पी क्यू आर के, यह आपको दिखाना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ एक रचना करेंगे। रचना क्या करेंगे इसमें देखिए, तो हम लोग क्या करते हैं ना इसमें कि यहाँ जो ये बी सी जो है आपके पास क्यू आर के बराबर दी है ना, बी सी क्यू आर के बराबर है, तो हम लोग क्यू से एक रेखा इस तरह खींचते हैं कि हम लिखते हैं यहाँ पे कि रेखा खंड क्यू एस क्यू एस इस प्रकार खींचे, इस प्रकार खींचे, इस प्रकार खींचे कि इस प्रकार खींचे कि यहाँ जो आपका क्यू एस जो है ना, क्यू एस क्यू एस यह बराबर हो जाए ए बी के, और ठीक है, यानी कि कुछ इस तरह से। देखिए अब हम लोग को ये डॉटेड खींचना चाहिए। चलिए हम लोग यहाँ से डार्क ही खींच देते हैं, बाद में डॉटेड कर दिया जाएगा। ठीक है, सॉरी, इस तरह से इस पे खींचना है ना, यहाँ पे यहाँ से क्यू से इस तरह ऐसा खींचना है। चलिए खींच दिए। तो यहाँ पे ये इस तरह से हम लोग कौन सा खींचे हैं, क्यू एस, जहाँ ये ए बी जो है ना, ए बी ये वाला इसके बराबर है। ठीक है, ए बी इसके बराबर खींचे हैं, ए बी बराबर हम लोग क्यू एस खींचे हैं रचना से। ठीक है, अब हम लोग इस प्रकार खींचे हैं कि ये दोनों बराबर हो और यहाँ जो एंगल बन रहा है angle A B C A B C यह बराबर हो जाए इसके बराबर। ठीक है, कौन से एंगल के बराबर, तो यहाँ से इसका नाम हो जाएगा R Q S, angle R Q S के बराबर। ऐसे खींचना है कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाए और उसके बाद हम लोग यहाँ से आर एस को मिलाएंगे तथा आर एस को मिलाया, आर एस को मिलाया। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग आर एस को मिला देते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ से आर एस को मिला रहे हैं इस तरह से। ठीक है, आर एस को मिला देते हैं। चलिए ये आर एस को मिला दिए। ठीक है, तो ये डॉटेड होनी चाहिए ना, तो यहाँ डॉटेड इसको कर देते हैं हम लोग, इसको डॉटेड कर देते हैं थोड़ा। ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे। ठीक, अब एक और इसमें काम करना होगा कि आप इसको भी मिला दीजिए, यहाँ पी एस को भी मिला दीजिए। ठीक है, यहाँ पी एस को भी मिला दीजिए, है ना, पी एस को भी मिला देते हैं और इसको भी डॉटेड ही खींचना होगा आपको, तो ये हम डॉटेड भी कर देते हैं। ठीक है, ये आपका डॉटेड हो गया और इसका नाम यहाँ भी लिख देते हैं कि पी एस को भी मिलाए हैं, है ना, आर एस को मिलाया और पी एस को भी मिलाया, पी एस को भी मिलाया। चलिए पी एस को मिलाया, समझ गए ना। चलिए इसके बाद हम लोग इसके बारे में चर्चा करते हैं। चलिए अब यहाँ लिखेंगे आप प्रमाण। ठीक है, अब ये किस तरह से साबित करेंगे इसके बारे में देखा जाए। सबसे पहले हम लोग त्रिभुज ए बी सी, इस नीचे वाले जो रचना त्रिभुज किए हैं कौन सा, तो ये ए बी सी जो रचना किए हैं हम लोग S Q R, S Q R, देखिए नाम भी देखिए ए बी सी, तो यहीं से चलेंगे एस क्यू आर। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज एस क्यू आर में इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम करना होगा। ठीक है, तो सर्वांगसम करने के लिए आपके पास पहला चीज है कि ए बी जो है ना, ए बी वो किसके बराबर है, तो क्यू एस के बराबर है। ए बी जो है क्यू एस लिखिए या एस क्यू लिखिए, एक ही बात है। ए बी जो है क्यू एस के बराबर है। ये क्यों हो रहा है, तो ये रचना से हो रहा है, ये रचना से हो रहा है। दूसरा चीज कि एंगल A B C, angle A B C जो है वो बराबर है एंगल किसके बारे बराबर है, आर क्यू एस के बराबर है, एंगल आर क्यू एस के बराबर है। ये भी आपका रचना से ही है, ये दोनों रचना से ही है। और जो बी सी बराबर दिया है, ये बी सी इस त्रिभुज का है और इस त्रिभुज का क्यू आर है कि नहीं, तो बी सी बराबर क्यू आर ये दिया है ना, बी सी बराबर क्यू आर ये दिया है, तो तीन चीजें हो गई ना। तो यहाँ लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज किसके, तो ये कौन सा त्रिभुज है, तो S Q R, S Q R के, समझ रहे हैं ना। तो ये कैसे सर्वांगसम हो जाएगा, तो यहाँ आपको लिखना होगा, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे नाम, तो आप लिए हैं साइड एंगल साइड, तो यहाँ लिख देंगे ये कैसे सर्वांगसम हो रहा है, तो साइड एंगल साइड सर्वांगसमता से ये सर्वांगसम हो रहा है। अब चलिए आगे देखते हैं। तो जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, ये वाला त्रिभुज और ये वाला, तो इनके संगत भुजा और संगत कोण तो आप कहिएगा कि बराबर हो जाएंगे ना। तो यहाँ लिख सकते हैं कुछ इस तरह से, यहाँ देखिए फिगर में क्या लिखिएगा आप, तो यहाँ लिख सकते हैं सी पी सी टी से क्या होगा, तो एंगल यहाँ देखिए बी ए सी, यहाँ देखिए बी ए सी ये वाला कोण किसके बराबर हो जाएगा, तो एंगल क्यू एस आर के, ये कैसे होगा, तो सी पी सी टी से हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये वाला एंगल इस कोण के बराबर हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद क्या करते हैं, तो दूसरा चीज हम लिख सकते हैं ए सी जो होगा ना, ए सी ये वाला भुजा ये किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ एस आर के बराबर हो जाएगा, ए सी बराबर एस आर, ये भी आपका सी पी सी टी से ही होगा, ठीक। अब देखिए आपके पास चूंकि यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन में, आपके पास इस प्रमेय में दिया है कि ए बी जो है ना, ए बी पी क्यू के बराबर है, ए बी पी क्यू के बराबर है, ठीक है, ये आपके पास दिया हुआ है। और चूंकि आप रचना किए हैं तो रचना में दिखाया है कि ए बी जो है ना, ए बी ये क्यू एस के बराबर है, ए बी क्या है, क्यू एस के बराबर है, ये चीज आप यहाँ रचना में दिखाए हैं, ठीक है, रचना से ये हो जाएगा। अब ये जब ए बी क्यू एस के बराबर और ए बी पी क्यू के बराबर, तो इसलिए आप कह सकते हैं कि ये जो पी क्यू है ना, पी क्यू ये क्यू एस के बराबर हो जाएगा, ये वाला भुजा इस भुजा के बराबर। तो जब ये दो भुजाएं, ये देखिए एक त्रिभुज बना है ना पी क्यू एस, तो इस त्रिभुज की जब दो भुजाएं बराबर है तो इसके सम्मुख कोण बराबर होंगे ना, आप सम्मुख कोण समझ रहे हैं ना। तो यहाँ कौन कौन से कोण होंगे, तो यहाँ पे इस त्रिभुज में एंगल ये वाला हो जाएगा Q P S, angle Q P S, और इस त्रिभुज है ना, और इस वाले त्रिभुज में यहाँ पे कौन सा एंगल हो जाएगा, एंगल क्यू एस पी, समझ रहे हैं ना। ये क्यों बराबर होंगे, तो लिखेंगे कि समान भुजाओं के, समान भुजाओं के सम्मुख कोण, हाँ सम्मुख कोण बराबर होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, बराबर बराबर होते हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है, समझ गए। अब यहाँ से ये वाला कोण पता चला कि इस कोण के बराबर होगा, इस आधे की बात करें इतना का, ठीक। अब देखिए दूसरा चीज कि चूंकि आपके पास दिया है ऊपर कि ए सी जो है ना, ए सी ये बराबर है पी आर के, ये आपके पास दिया हुआ है, इस प्रमेय में दिया हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ ये साबित कर दिए, यहाँ पे दिखाया है ना सी पी सी टी से कि ए सी जो है आपके एस आर के बराबर है, ये हम लोग सी पी सी टी से अभी दिखाए थे, ये ऊपर यहाँ दिखाया है ना। चलिए, तो यानी कि ये आपस में बराबर हो गया, इसलिए ये जो पी आर होगा ना, पी आर एस आर के बराबर हो जाएगा, ये पी आर जो होगा ना, ये पी आर एस आर के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ भी उसी तरह से आप लिखा सकते हैं कि संगत कोण सम्मुख कोण बराबर हो जाएंगे, यानी यहाँ वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। यानी इसको देखिए जो ऊपर माने है ना, इसको मान लीजिए एक, यहाँ जो कोण लिया है उसको हम लोग वन मान लेते हैं। अब उसी तरह से यहाँ क्या हो जाएगा कि एंगल आर पी एस, ठीक है, आर पी एस बराबर angle R S P, R S P, समझ गए ये क्यों बराबर होगा। तो उसी तरह लिखेंगे समान समान भुजा के, है ना, समान भुजाओं लिख देते हैं, समान भुजाओं के सम्मुख कोण, सम्मुख कोण, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है, बराबर होते हैं, समझ गए यहाँ से। चलिए ये आपका क्लियर हो गया। अब देखिए हम लोग क्या करते हैं, इसको समीकरण दो मान लेते हैं और लिखते हैं समीकरण एक तथा दो को जोड़ने पर, समीकरण एक तथा दो को जोड़ने पर, दोनों को जोड़ के देखते हैं, ठीक है। तो समीकरण एक में देखिए यहाँ और दो में देखिए, यहाँ देखिए एंगल है क्यू पी एस और यहाँ पे एंगल है आर पी एस, ठीक है, और इधर है एंगल क्यू एस पी और इधर एंगल है आर एस पी। तो चलिए क्यू पी एस और आर एस पी, देखिए क्यू पी एस और आर आर पी एस, देख रहे हैं ना, क्यू पी एस और आर पी एस दोनों मिलके ये वाला कोण हो जाएगा ना, तो वहां ये एंगल बन जा रहा है क्यू पी आर, समझ गए, ये बन रहा है क्यू पी आर। और इधर देखिए यहाँ पे क्यू एस पी और आर एस पी, ये दोनों मिलके हो जाएगा Q S R, angle क्यू एस आर, समझ रहे हैं ना। चलिए अब चूंकि आपके पास ऊपर दिया हुआ था, अभी हम लोग साबित किए थे सी पी सी टी से कि एंगल बी ए सी जो होगा ना, बी ए सी वो बराबर है एंगल क्यू एस आर के। ये आपके पास अभी हम लोग सी पी सी टी से ऊपर दिखाए थे, दिखाए थे ना, ये वाला कोण जो होगा ना बी ए सी है ना, ये इस कोण के बराबर होगा क्यू एस आर के। तो देखिए बी ए सी जो है क्यू एस आर के बराबर है और Q S R Q P R के बराबर है, तो इसलिए आप लिख सकते हैं ना कि angle B A C B A C बराबर एंगल कौन सा, तो Q P R, angle Q P R, समझ गए। अब लिखते हैं इसमें दोनों त्रिभुज में, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर में। देखिए सारा खेल आपको इसी के लिए करना था, ये वाले कोण बराबर दिखाने के लिए, ठीक है। ये सारा जितना भी काम किए कोणों को बराबर दिखाने के लिए। तो देखिए पहला चीज यहाँ लिख देते हैं, यहाँ देखिए ये कोण इस कोण के बराबर है, तो यहाँ देखिए पहला चीज है कि ए बी जो है ना, ए बी आपका बराबर है पी क्यू के, ये चीज आपके पास दिया है, तीनों भुजाएं बराबर आपस में दी है ना, तो ये दिया हुआ है। दूसरा जो अभी एंगल दिखाया है, एंगल बी ए सी जो है ना बराबर है एंगल क्यू पी आर के, ये अभी यहाँ पे हम लोग दिखाए हैं, ठीक है। और तीसरा चीज जो होगा, आप जब देखिए ये भुजा लिए और ये वाला कोण लिए, ये भुजा लिए, ये वाला कोण लिए, तो ये वाला भुजा लेना होगा ना, तो हम लिख सकते हैं ना ए सी बराबर पी आर, ये आपके पास तो दिया हुआ है, ये ये भी चीज दिया है, तो त्रिभुज सर्वांगसम नहीं हो गया, तो यही आपको दिखाना था। तो त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो गया त्रिभुज पी क्यू आर के, ये हो गया साइड एंगल साइड से, ठीक है। तो यहाँ दूसरे प्रमेय के हेल्प से दिखाना था, समझ रहे हैं ना। तो आपके पास जो पता था साइड एंगल साइड वाला ही प्रमेय पता था, आप साइड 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 अभी नहीं जानते और साइड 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 से साइड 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 वाले को नहीं प्रूव किया जाएगा, वो गलत हो जाएगा। आपका कोई टीचर उस तरह बता रहा है तो वो गलत हो जाएगा, वो गलत साबित होगा। तो यहाँ से आपका प्रमाणित हो गया ये प्रमेय, समझ गए। अब हम लोग क्या करते हैं, किसी के साथ इस वीडियो को इन करते हैं। प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, कमेंट बॉक्स में लिखें कि हमारे वीडियोज़ आपको कैसे लगते हैं, और इससे रिलेटेड आपको अदर चैप्टर्स की लिंक चाहिए, अदर सब्जेक्ट लिंक चाहिए, अदर क्लास की लिंक चाहिए, तो आप हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पे व्हाट्सअप करके लिंक को प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching the video.